अधार कार्ड को हम कितनी बार अपडेट कर सकते हैं अधार कार्ड को जारी करने वाली संस्था यूनिक आइडेंटिफिकेशन ऑथरिटी आफ इंडिया यानि की यूँआई डियाई अब अधार कार्ड को होम सर्विस देने की पूरी तरह से तैयारी कर लिए अधार कार्ड से जूरी होई तमाम तरह की समस्याओं को आप अपने घर पर आसानी से उसे हैंडल कर सकते हैं जैसे कि आप अधार कार्ड में फोन नंबर पता नाम बाव मेट्रीक और अन्य डिटेल बदलवा सकते हैं कहा जा रहा है कि डोर अस्टेप सुविधा सुरू हो जा करना चाहते हैं तो लोगों को अधार सेवा केंदर पर जाना पड़ता है थार कार्ड को लेकर हो रहा है बदलाब को लेकर ईवाई डिया पेमेंट बैंक में कारजरत लगभग 48,000 पोस्ट मैंड को ट्रेनिंग दिया जा रहा है ट्रेनिंग पूरी होने के बाद ये नागरि अधार कार्ड बनाने में अब लोगों की मदद करेंगे इन पोस्ट मैंड को डिजिटल गैजेट दिया जाएगा जिससी क्यूबे आम लोगों की मदद कर सकेंगे शाधिसाथ यह भी कहा जा रहा है कि UIDAI देश के 755 जिलों में से प्रतेक में अधार सेवा केंदर खोलने का अपडेट कर सकते हैं इसका मतलब है कि किसी भी होल्डर के अधार कार्ड में नाम पता और मोबाइल नंबर को अपडेट करने की सीमा तै की गई है हाला कि अधार कार्ड कई बदलाब ऑनलाइन भी कर सकते हैं लेकिन कुछ अपडेट के लिए उन्हें अधार कार्ड सेंटर को अधिकतम दो बार बदला जा सकता है नाम बदलने के लिए आपको किसी अधार किंड़ जाने की जरुवत नहीं है यह घर बैठे ऑनलाइन भी बदला जा सकता है अगर कोई भी अधार कार्ड होल्डर की जर्मितित्री में कोई गलती है तो तीन साल के अंतराल में उसको जो ह कर सकते हैं साथ साथ यह भी कहा गया है कि अगर आपके कार्ड पर दर्ज लिंग में कोई गड़बड़ी है तो आप उसे एक बार ही बदल सकते हैं साथ 2019 में यूआईडी एयाई ने नाम जन्दी थी और जेंडर के बदलाव पर एक सीमा लगा दी थी जिसके लिए आपको एक 20-250 रुपे का Church देना होगा प्यक्रस कालेंग कि अधार कारड में कई तरह के गलतियां है फोटो को लेकर गलतिया होती है नाम पता इन सम्में गल्तिया हैं कभी नड़ क बीचे के मility अपडेट करने को दव्रान हो जाता है तो ऐसे में अधार कारड मेंसुदहार को लेकर ज जे जाजद, थन्ने बाद